2024 में gaming channel grow करना बहुत ही आसान है, अगर आपको ये छह हैक्स पता है तो। लेकिन इन हैक्स को बताने से पहले कहीं ना कहीं आपके मन में ये क्वेश्चंस तो ज़रूर आए होंगे कि गेमिंग नीश बहुत ज़्यादा सैचुरेट हो गई है, या 2024 में गेमिंग में बहुत ही ज़्यादा कॉम्पिटिशन है, या फिर यहाँ पे ग्रो होने के लिए आपको एक्सट्रीम लेवल की स्किल्स चाहिए। But let me tell you, ये सारी चीज़ें गलत है। गेमिंग नीश सैचुरेट नहीं हुई है, बस यहाँ पे फील्ड क्रिएटर ज़्यादा है compare to any other niche. And more than that, India में अभी गेमिंग को पॉपुलर हुए सिर्फ़ तीन चार साल ही हुए हैं, जबकि फॉरन में ये चीज़ ऑलरेडी सात आठ साल से चल रही है। लेकिन स्टिल वहाँ पे नए क्रिएटर्स आ भी रहे हैं और ग्रो भी हो रहे हैं। लेकिन अगर आप इसके बाद भी सोचे कि यहाँ पे कंपटीशन बहुत ज़्यादा है और आपका यहाँ पे कुछ नहीं हो पाएगा, तो मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूँ। अगर आप टेक्नो गेमर्स की वीडियो देखते हो तो क्या आप अज्जू भाई की वीडियोस नहीं देखते? ऑब्वियस आंसर है कि आप दोनों की वीडियोस देखते हो। और अगर आपको लग रहा है कि gaming channel grow करने के लिए बहुत ही अच्छे स्किल चाहिए तो एक बार इस वीडियो को देखिए। इस वीडियो में रेजा गेमिंग ने छह मिलियन से भी ज़्यादा व्यूज़ गेन किए हैं, वो भी बिना कुछ बोले, सिर्फ़ फनी मोमेंट्स क्रिएट करके। और ऐसे ही वीडियोस बना के थ्री के सब्सक्राइबर्स भी कंप्लीट कर लिए हैं। तो इन लोगों को ऐसा क्या पता है जो कि आपको नहीं पता? इस वीडियो में मैं आपको पूरा एक रोड मैप देने वाला हूँ कि इस साल एक नया gaming channel कैसे क्रिएट करे और उसे किस तरह ग्रो करे। तो शुरू करते हैं पॉइंट नंबर वन से, जो कि है, अगर आप एक gaming channel खोलते हैं उस पर गेम प्लेस डालने लग जाते हैं तो आपकी वीडियो के चलने के चांसेस उतने ही है जितना रेगिस्तान में एक तालाब ढूँढने के। किसी भी नीश में अपनी एक्सपर्टीज दिखाने से पहले आपको उस नीश की एक ऑडियंस को गैदर करना होता है। बाकी नीशेस में ट्रेंड जैकिंग का इस्तेमाल करके हम ये काम कर लेते हैं, लेकिन गेमिंग नीश में हम क्या करें? गेमिंग चैनल्स पे आप गेम प्ले को छोड़ के gaming tips, update reviews, game news, game equipments, comparison videos और साथ में टॉप गेम्स से रिलेटेड काफ़ी सारी चीज़ें क्रिएट कर सकते हैं। और ठीक ऐसा ही करके एबीयू नाम के इस चैनल ने तीन सौ अठारह के सब्सक्राइबर्स गेन कर लिए हैं। और आपको बता दूँ कि टेक्नो गेमर्स ने भी अपनी स्टार्टिंग की स्टेज पे कुछ इसी तरह की वीडियोस बनाई थी। अगर आपके स्किल्स अच्छे हैं तो आप टिप्स एंड ट्रिक्स के ऊपर एक कंटेंट बना सकते हैं, और अगर आपके स्किल्स उतने तगड़े लेवल के नहीं है तो आप अपडेट रिव्यूज़ और अपकमिंग न्यूज़ के बारे में बता सकते हैं। और वहीं अगर आपको लगता है कि आप एक इन्फॉर्मेटिव बंदे हैं तो आप इक्विपमेंट्स और डिवाइस से रिलेटेड कंटेंट बना सकते हैं, जिससे आप अपने चैनल पे एक गेमिंग ऑडियंस बेस तैयार कर लेंगे और यूट्यूब के एल्गोरिदम को पता होगा कि आपका कंटेंट किसको सजेस्ट करना है, और इस वजह से आपके चैनल को स्टार्टिंग में ही अच्छे खासे इंप्रेशन मिलने लग जाएँगे। मैं सजेस्ट करूँगा कि आप ये काम तब तक करें जब तक आपके हज़ार सब्सक्राइबर्स कंप्लीट नहीं हो जाते, क्योंकि हज़ार सब्सक्राइबर्स गेन करना ही सबसे मुश्किल टास्क होता है। अब एक बार आपने चैनल क्रिएट कर लिया और उस पर अपनी एक ऑडियंस बेस बना ली तो आप उस पर गेम प्ले डालना स्टार्ट कर सकते हैं। लेकिन क्वालिटी गेम प्लेस कैसे डालें जिसकी वजह से ऑडियंस पूरी वीडियो को देखे? सबसे पहली चीज है एक अच्छे रेजोल्यूशन में खुद की गेम प्ले को रिकॉर्ड करना और आवाज को भी। तो ये चीज को इंश्योर करने के लिए कि आपका गेम प्ले स्मूथली रिकॉर्ड हो, आपको अपने फोन की सेटिंग्स में आ जाना है और सर्च में लिखना है स्क्रीन रिकॉर्डर, और फिर वहां पे जाके डेफिनेशन को मैक्सिमम लेवल पे सेट कर लेना है जो भी आपका फोन अलाउ करता हो, और फ्रेम रेट को या तो थर्टी एफपीएस रखना है या फिर सिक्सटी एफपीएस रखना है अगर आपके पास एक अच्छा गेमिंग मोबाइल है तो। और उसके बाद आपको यहाँ से रिकॉर्ड माइक्रोफोन साउंड को ऑफ कर देना है, जिससे कि रिकॉर्डिंग की टाइम आपकी आवाज रिकॉर्ड नहीं होगी, सिर्फ आपकी गेम की आवाज रिकॉर्ड होगी। और अगर आप पीसी में कुछ रिकॉर्डिंग कर रहे हैं तो आप ये सारी सेटिंग ओबीएस स्टूडियो में कर सकते हैं। आपको अपने वॉइस ओवर को एक अलग वे में रिकॉर्ड करना है। आपको गेमिंग के साथ अपनी वॉइस रिकॉर्ड करने के लिए एक और डिवाइस की जरूरत पड़ेगी, फोन या पीसी कुछ भी चलेगा।
उसमें आपको अपने वॉइस रिकॉर्डर को ऑन कर देना है और अपने माइक या ईयरफोन्स को कनेक्ट करके अपने वॉइस को गेमिंग के साथ साथ रिकॉर्ड करना है। इससे होगा ये कि आपके पास अपने वॉइस की एक अलग फ़ाइल होगी, जो कि आपके गेम से कनेक्टेड नहीं होगी और ये चीज़ आपको बाद में बहुत काम आने वाली है। और अगर आपके घर में दो फोन्स नहीं है तो उस केस में आप लेटर ऑन वॉइस ओवर कर सकते हैं अपनी वीडियो में, जिससे आपके पास एक और एडवांटेज होगा अपनी वीडियो को और अच्छा बनाने का। और ये होगा कैसे, ये मैं आपको थोड़ी देर में समझाता हूँ, लेकिन उससे पहले आपको कुछ और समझने की ज़रूरत है। गेमिंग चैनल्स गेम की वजह से नहीं चलते, बल्कि कौन उस गेम को खेल रहा है उस वजह से चलते हैं। हर गेमिंग चैनल के साथ एक पर्सनैलिटी जुड़ी हुई है, यानी कि अगर आप कोई गेमिंग चैनल देखते हैं तो आप सिर्फ़ गेम नहीं देखते, बल्कि उस क्रिएटर की आवाज़ सुनते हैं, उसकी कमेंट्री सुनते हैं और उसकी स्टोरी टेलिंग भी सुनते हैं। और यही चीज़ है जो इन गेमिंग चैनल को इतना बड़ा बनाती है। अगर मैं मिट पैट के चैनल से उसके एक्सप्रेशन हटा दूँ, टोटल गेमिंग के चैनल से उसके बात करने का तरीका हटा दूँ और टेक्नो गेमर से उसकी एनर्जी हटा दूँ, तो ये सारे गेमिंग चैनल भी बाकी नॉर्मल गेमिंग चैनल्स की तरह ही है। स्किल्ड गेमर्स बहुत है इंडिया में, आपको गली गली में मिल जाएँगे, लेकिन हमारे पास क्रिएटर्स बहुत कम है। और अगर आप यूट्यूब पे गेम प्ले अपलोड करते हैं तो आपको ये समझने की बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत है कि आप एक क्रिएटर है, गेमर नहीं। आपको सिर्फ़ गेम प्ले नहीं करना है, बल्कि आपको अपने ऑडियंस से कनेक्ट होना है और कुछ इस तरह कनेक्ट होना है कि वो आपकी अगली वीडियोस का वेट किया करे और आपकी और भी ज़्यादा वीडियोस देखना चाहे। और ये सारी चीज़ें होंगी सही वॉइस ओवर से, जिसके लिए आप दो अप्रोच ले सकते हैं। अगर आपको लगता है कि आपका सेंस ऑफ़ ह्यूमर बहुत ही अच्छा है और आप ऑन द मोमेंट कोई जोक क्रिएट कर सकते हैं या फिर कोई फनी सिचुएशन बना सकते हैं या फिर कुछ ऐसा इंटरेस्टिंग दिखा सकते हैं अपनी वीडियो में जो कि लोगों को देखने में मज़ा आए, तो आप अपनी गेम के साथ ही अपनी वॉइस को भी रिकॉर्ड कर सकते हैं, ठीक उस तरह जैसे मैंने पहले बताया था। लेकिन अगर आप अपनी वीडियो की क्वालिटी और ज़्यादा इंप्रूव करना चाहते हैं तो आप क्या कर सकते हैं कि पहले आप एक पूरी गेम खेल लीजिए और उसके बाद एक स्क्रिप्ट लिखिए जिसमें ह्यूमर एलिमेंट थोड़ा ज़्यादा हो। अब क्योंकि आपने पूरी गेम खेल ली होगी तो आपको पता होगा कि कौन कौन से सीन पे और भी ज़्यादा फनी चीज़ें बोली जा सकती है और ऐसे आप अपनी स्क्रिप्ट को थोड़ा और मज़ेदार बना लेंगे, जिसके बाद आप अपनी स्क्रिप्ट का वॉइस ओवर कर सकते हैं और वीडियो के अकॉर्डिंग उसे सेट कर सकते हैं। अब इससे फ़ायदा ही होगा कि एक 40 मिनट की गेम प्ले में जो जो सीन्स इंटरेस्टिंग होंगे या फिर फनी होंगे, आप सिर्फ़ उनके बारे में ही लिख पाओगे और आपको पता चल जाएगा कि कौन कौन से सीन आपको अपने एडिट में नहीं दिखाने हैं, जैसे कि आपकी वीडियो 10x ज़्यादा एंगेजिंग बन जाएगी। अब आपका चैनल सिर्फ़ आपकी गेम प्ले के लिए नहीं जाना जाएगा, बल्कि आपकी आवाज़, आपके बोलने का तरीका, आपकी कमेंट्री, आपकी फनी मोमेंट्स या फिर आपकी सीरियसनेस की वजह से जाना जाएगा। लेकिन सिर्फ़ अच्छी स्क्रिप्ट और वॉइस ओवर से काम नहीं चलेगा, आपको करनी पड़ेगी अच्छी एडिटिंग, जैसे कि आप अपनी ऑडियंस का रिटेंशन बनाए रख सके अपनी वीडियो पे। अब एडिटिंग के कौन कौन से एलिमेंट्स होते हैं जो कि एक गेमिंग वीडियो को ज़्यादा इंटरेस्टिंग बनाते हैं। नंबर वन है टेक्स्ट, जिसको आप बीच बीच में ऐड कर सकते हैं अट्रैक्टिव कलर्स के साथ, ताकि आपकी ऑडियंस का ब्रेन कुछ ना कुछ एक्टिविटी करता रहे। वरना अगर आपकी ऑडियंस का ब्रेन इजी मोड में चला गया तो वो लोग वो काम स्टार्ट कर देंगे जो कि उनके रिफ्लेक्सेस हैं, जो कि है स्क्रोल करना, और स्क्रोल करते करते वो कहीं ना कहीं किसी और की वीडियो पे क्लिक कर ही देंगे, जिससे कि आपका तो नुकसान हो ही जाएगा।
अगला एलिमेंट है मीम्स। जब भी आपको मौका मिले या फिर कोई सीन से रिलेटेड आपको कोई मीम याद आ रहा हो तो आप उसको जरूर ऐड करना, ताकि ऑडियंस का इंटरेस्ट बना रहे और हंसते हंसते वो पूरी वीडियो देख जाए। तीसरा एलिमेंट है साउंड इफेक्ट। एक चीज जो बड़े यूट्यूबर्स करते हैं अपने गेम प्ले में वो है सही टाइम पे सही जगह पे साउंड इफेक्ट्स लगाना, और ये चीज छोटे यूट्यूबर्स इग्नोर कर देते हैं या फिर भूल जाते हैं, जिनकी वजह से उनकी गेम प्ले थोड़े डल हो जाते हैं। ये एक छोटी सी चीज है जो कि आपकी वीडियो की क्वालिटी को काफी ज्यादा इंप्रूव कर सकती है। चौथा पॉइंट है कलर ग्रेडिंग। नॉर्मली जब आप गेम खेल रहे होते हैं तो आपकी गेम कुछ इस तरह की दिखती है, वहीं यूट्यूबर्स की गेम कुछ इस तरह की दिखती है। रीजन अच्छे डिवाइसेस नहीं है बल्कि कलर ग्रेडिंग है, जो कि वो अपनी पूरी वीडियो में करते हैं, और ठीक इसी तरह वो कलर्स के साथ खेल के कुछ इस तरह के फनी मोमेंट्स भी क्रिएट कर लेते हैं। अब गेमिंग वीडियोस की एडिटिंग एक बहुत ही बड़ा और इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसलिए इस वीडियो में मैं उसे पूरी डिटेल में कवर नहीं कर सकता। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि मैं एक डिटेल्ड वीडियो बनाऊं एडिटिंग के ऊपर, जिसमें मैं आपको गेम प्लेस को और भी ज्यादा एंगेजिंग बनाना सिखाऊं और साथ में कुछ इस तरह के इफेक्ट्स भी प्रोवाइड कर दूं, तो कमेंट सेक्शन में जाके एडिटिंग लिख दीजिए। एक हजार कमेंट पूरे होते ही मैं इस वीडियो पे काम करना स्टार्ट कर दूंगा। लेकिन तब तक अगर आपको लग रहा है सिर्फ क्वालिटी कंटेंट बनाने से आपका gaming channel चल जाएगा तो आप गलत है, क्योंकि यूट्यूब अगर आपकी वीडियो को सजेस्ट ही नहीं करेगा तो उस क्वालिटी का आप क्या ही करोगे। अगर आप चाहते हैं कि आपका कंटेंट ज्यादा से ज्यादा लोगों को सजेस्ट हो तो आपको ट्रेंडिंग टॉपिक या फिर वायरल टॉपिक्स पे वीडियो बनानी चाहिए। लेकिन gaming channel के लिए ट्रेंडिंग टॉपिक क्या ही हो सकते हैं, अगर है नहीं तो हम खुद बनाएंगे। आप क्या कर सकते हैं कि जो भी ट्रेंडिंग टॉपिक या मीम चल रहा हो उस पर कंटेंट बनाना स्टार्ट कर सकते हैं। जैसे कि अभी मोए मोए मीम का काफी ज्यादा ट्रेंड चल रहा था, तो उस टाइम पे अगर आप कुछ इस तरह की वीडियोस बनाते मोए मोए मोमेंट इन पबजी या फिर मोए मोए मोमेंट इन माइनक्राफ्ट, तो आपको भी कुछ इस तरह के व्यूज मिल सकते थे। ठीक इसी तरह आप किसी भी वायरल पर्सनैलिटी का भी यूज कर सकते हैं अपनी वीडियो में, जैसे कि इस क्रिएटर ने एंड्रयू टेट की बुगाटी बना दी माइनक्राफ्ट में, या फिर करंट न्यूज का भी फायदा उठाया जा सकता है, जैसे कि टेक्नो गेमर्स ने किया था बिल्डिंग राम मंदिर इन माइनक्राफ्ट। आपको अपने गेम के अकॉर्डिंग सोचना है कि किस ट्रेंडिंग चीज को आप अपने गेम से मर्ज कर सकते हैं। इससे आपकी ग्रोथ के चांसेस पचास गुना ज्यादा हो जाएंगे, क्योंकि उस टाइम पे वो कीवर्ड ट्रेंडिंग है और लोग उसे सर्च कर रहे हैं। तो अगर आपने उससे रिलेटेड कोई कंटेंट बनाया होगा तो आपकी वीडियो भी रैंक करेगी और ज्यादा से ज्यादा लोगों को सजेस्ट होगी। अब मान लेते हैं आपने मेरे बताए सभी स्टेप्स को फॉलो कर लिया और अपने कंटेंट को सजेस्ट भी करवाना सीख लिया, लेकिन अगर आपकी वीडियो सजेस्ट होने पे कोई उस पर क्लिक ही ना करे तो? ये टेक्नो गेमर्स, टोटल गेमिंग और मिड पैड के तीन सबसे वायरल वीडियोस के थंबनेल है, और अगर आप इनको ध्यान से देखें तो इन तीनों चीज में एक चीज कॉमन है। ये तीनों थंबनेल्स काफी ज्यादा क्लिकेबल भी है, लेकिन स्टिल बहुत ज्यादा सिंपल भी है। इन सभी थंबनेल्स में आपको तीन चार से ज्यादा एलिमेंट्स नहीं दिखेंगे। gaming channel के थंबनेल्स में बेसिकली आपको गेम के अंदर होने वाले कुछ अनोखे सीन्स दिखाने होते हैं, जिससे कि लोग आपके थंबनेल पे रुके और उस पर क्लिक कर दे। अब ऐसे सीन्स या तो आप अपने स्किल के बेसिस पे अपने गेम के अंदर ही क्रिएट कर सकते हैं और फिर उनका स्क्रीनशॉट लगा सकते हैं थंबनेल पे, या फिर आप इनको क्रिएट कर सकते हैं एडिटिंग से। Yes, you heard it right. Maximum gaming thumbnails जो आप देखते हैं वो एक्चुअल में क्लिकबेट होते हैं और एडिटेड होते हैं। ऐसा नहीं होता कि गेम में एक्चुअल में वैसी कोई चीज हुई ना हो, लेकिन एक साथ एक ही प्लेस पे वो चीज दिखाना अलग बात है और आप भी ऐसा कर सकते हैं। लेकिन इस तरह के थंबनेल कैसे क्रिएट करें और ये पीएनजीज वगैरह कहाँ से लाए ऐसे थंबनेल बनाने के लिए? अगर आपको इसके ऊपर एक डिटेल्ड वीडियो चाहिए तो जल्दी से कमेंट सेक्शन में थंबनेल लिख दीजिए, मैं इस टॉपिक को कंफर्म कवर करूंगा। अब ये सारी चीजें फॉलो करके आप एक बार के लिए अपनी वीडियो को वायरल तो करवा लेंगे, लेकिन अपनी वीडियोस पे बार बार व्यूज लाने के लिए आपको क्या करना चाहिए? मैं आपको एक सीक्रेट बताता हूं, जो कि अगर आपने डिकोड कर लिया तो आप दुनिया की किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे वायरल हो सकते हैं, वो भी बार बार। जो चीज एक बार वर्क कर चुकी है वो दोबारा वर्क जरूर करेगी। इसे मॉडर्न लैंग्वेज में पैटर्न कहते हैं। आपका चैनल रॉकेट की स्पीड से ग्रो करेगा अगर आपको पैटर्न रिकॉग्नाइज करना और पैटर्न क्रिएट करना आ गया तो। लेकिन ये है क्या, अभी समझाता हूँ। मिस्टर बीस्ट, जो कि दुनिया के सबसे बड़े यूट्यूबर है और रियल लाइफ गेम्स खेलते हैं, वो इसका सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है। भले ही मिस्टर बीस्ट सालों से वीडियोस बना रहे हैं, लेकिन उनकी सारी वीडियोस सेम होती है। जैसा कि आप देख सकते हैं, इन सभी वीडियोस का कोर एक ही है, जो कि है one dollar to one million dollar, और वो बस इस कोर के आगे अलग अलग चीजें चेंज करते रहते हैं, क्योंकि उनको समझ आ गया है कि लोग किस तरह की चीजें पसंद कर रहे हैं और उन्होंने इस चीज को एक पैटर्न में बना दिया है और इसलिए उनको व्यूज बार बार आते रहते हैं। सेम वे में चार साल पहले मिस्टर बीस्ट ने एक वीडियो डाली थी, last to leave ramen noodle pool wins twenty thousand dollar, और इस वीडियो पे उनको 72 मिलियन व्यूज आए थे, जो कि उनके एवरेज से थोड़े ज्यादा थे। और उसके बाद इन्होंने इसी को एक पैटर्न में क्रिएट कर दिया और ठीक इसी तरह की वीडियोस बनाते रहे, लेकिन हर बार टाइटल की लास्ट चीज को चेंज करते रहे, जिससे उनकी वीडियो का आइडिया तो यूनिक रहा, लेकिन उन्होंने उसी चीज को फॉलो किया जो कि पहले वर्क कर चुकी थी। और ठीक इसी तरह आप अपने gaming channel में एक पैटर्न क्रिएट कर सकते हैं, जैसा कि एएस गेमिंग ने किया, और आपको रियलाइज होने से पहले ही आपकी सारी वीडियोस वायरल होने लग जाएगी। अब अगर आप ये सारे पॉइंट्स फॉलो करते हैं तो मैं आपको गारंटी दे सकता हूँ कि आपके gaming channel को ग्रो होने से कोई नहीं रोक सकता। लेकिन हर एक नए चैनल को स्टार्टिंग में एक बूस्ट चाहिए होता है, तो वो कहाँ से लाए? अभी के गेमर्स के पास एक एडवांटेज है जो कि पुराने गेमर्स के पास नहीं था, और वो है शॉर्ट्स। मैं जनरली प्रेफर नहीं करता कि आप शॉर्ट्स और लॉन्ग फॉर्म कंटेंट एक ही चैनल पे डालें, लेकिन gaming चैनल्स में आप ये कर सकते हैं। आपकी गेम प्ले के दौरान जो भी बेस्ट सीन होते हैं या फिर कोई फनी या यूनिक सीन्स होते हैं, उस सीन के लिए आप एक अलग से वॉइस ओवर तैयार कर सकते हैं और उसका एक तीस से पचास सेकंड का शॉर्ट बना सकते हैं, वो भी हुक के साथ। और यूट्यूब का एल्गोरिथम शॉर्ट्स को प्रमोट करता है, ये बात तो आप सबको पता ही होगी। तो जब उस शॉर्ट्स में व्यूज आएंगे तो लोग आपके चैनल पे भी विजिट करेंगे और धीरे धीरे आपके सब्सक्राइबर्स गेन होने लग जाएंगे। बल्कि आप अपने शॉर्ट्स को कुछ इस तरह भी क्रिएट कर सकते हैं कि शॉर्ट की स्टार्टिंग में एक हुक हो और शॉर्ट के एंड में एक सस्पेंस छोड़ दो, जिसके बाद आप एक सीटीए दे सकते हैं, यानी कॉल टू एक्शन, कि अगर आपको जानना है कि आगे क्या हुआ तो मेरे इस वीडियो को पूरा देखना। और ठीक इस तरह आप अपने शॉर्ट से अपने लॉन्ग फॉर्म कंटेंट पे लोगों को ला सकते हैं, और अगर आपने क्वालिटी कंटेंट बनाया होगा तो वो लोग आपको सब्सक्राइब करके ही जाएंगे। और इन शॉर्ट्स को आप इंस्टाग्राम पे भी डाल सकते हैं, जहां से आपको इंस्टा से भी फॉलोअर्स गेन होंगे और वो फॉलोअर्स आपकी यूट्यूब वीडियोस भी देखेंगे। और ऐसे ही आप स्टार्टिंग में अपने चैनल पे और भी ज्यादा व्यूज ला सकते हैं और स्टार्टिंग से ही बहुत ही स्पीड में ग्रो कर सकते हैं। नाउ मैंने आपको एक gaming channel क्रिएट करने से लेके उसे ग्रो करने तक के सारे सीक्रेट्स बता दिए हैं, लेकिन एक चीज है जिसके बिना आप एक gaming channel तो क्या किसी भी तरह का चैनल ग्रो नहीं कर सकते, वो है सही तरीके से वीडियो अपलोड करना, जो कि मैंने इस वीडियो में अच्छे से एक्सप्लेन कर रखा है। तो इस वीडियो को जरूर देखना अगर आप नहीं चाहते कि आपका gaming channel सारी मेहनत करने के बाद भी फेल हो जाए।